की जो घटना है तो रामनवमी के जुलूस पे यहाँ कुछ भी नहीं हुआ है। इकतीस तारीख को सुबह साढ़े ग्यारह बजे एक घटना घटित होती है। उस फिर फर्स्ट को जो है बम का एक धमाका होता है और और उसमें जो अभी तक का अनुसंधान है उसके अनुसार वो बम का जो है मिसहैंडलिंग था, किसी ने उनके ऊपर नहीं फेंका था। शुरुआती दो दिन थोड़े से हार्ड थे क्योंकि जो है अफवाहें बहुत उड़ रही थी। जब आपकी इकतीस को, को जो है घटना होती है तो बहुत सी अफवाहें उड़ती हैं, लेकिन कल रात से जो है Internet बैन भी हम लोगों ने हटा दिया है। दुकानें हमारी जो है ओपन हो रही हैं।
सत्यम पटेल है और आप अभी Live Cities देख रहे हैं। देखिए इस समय हमारे साथ मौजूद हैं रोहतास जिला के डीएम Dharmendra Kumar जिनसे हम बातचीत करेंगे और कुछ सवाल है जो हम जानना चाहेंगे। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि पिछले एक सप्ताह से Sasaram शहर जो है काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहा, बहुत सारे चीज़ें निकलकर सामने, इन सब चीज़ों को लेकर हम सर से बात करेंगे। Sasaram शहर जिस प्रकार से हिंसा हुए, दंगा का रूप इसको दिया गया, एक सप्ताह के बाद आज Sasaram शहर तक अभी तक Internet भी बंद था, आज सब कुछ शुरू हो गया, तो एक सप्ताह के बाद Sasaram शहर की क्या स्थिति है?
देखिए, शहर की जो घटना है तो रामनवमी के जुलूस पे यहाँ कुछ भी नहीं हुआ है। इकतीस तारीख को सुबह साढ़े ग्यारह बजे एक घटना घटित होती है। उसके बाद कुछ सात आठ वार्डों में कुछ कुछ हिंसक घटनाएँ होती हैं, लेकिन शाम पाँच बजे तक कंट्रोल हो जाता है। फिर फर्स्ट को जो है बम का एक धमाका होता है और और उसमें जो अभी तक का अनुसंधान है उसके अनुसार वो बम का जो है मिसहैंडलिंग था, किसी ने उनके ऊपर नहीं फेंका था और उसके बाद लगभग स्थितियाँ शांतिपूर्ण है। तो स्थितियाँ हमेशा से Sasaram की सामान्य ही रही हैं, आ, लेकिन कुछ कुछ आशंकाएँ हम लोग को थी, इसी कारण से हम लोगों ने Internet पर रोक लगा के रखा था। लेकिन कल रात से जो है Internet बैन भी हम लोगों ने हटा दिया है। दुकानें हमारी जो है ओपन हो रही हैं और विद्यालय भी हमारे समय पे संचालित हो रहे हैं, तो अभी कोई इशू नहीं है।
और sir, as a district magistrate आपके लिए सात दिन कितना टफनेस रहा सर?
देखिए, एज डीएम हम लोग का हर दिन मतलब उसी टाइप का होता है, लोगों से इंटरेक्ट करना, मिलना और भी सारे काम होते हैं। लेकिन हाँ, ये सात दिन में शुरुआती दो दिन थोड़े से हार्ड थे क्योंकि जो है अफवाहें बहुत उड़ रही थी। जब आपकी इकतीस को, को जो है घटना होती है तो बहुत सी अफवाहें उड़ती हैं कि सिपाहियों का डेथ हो गया, दो को गोली लगा और भी बहुत सारी अफवाहें उड़ती हैं। तो मेन जो हम लोग का काम होता है अफवाहों को रोकना होता है और अफवाहों को रोकने के लिए ही सेफ्टी के रूप में Internet पे भी रोक लगाई गई थी। लेकिन हम लोगों के द्वारा जो है वार्ड वार सद्भावना समिति बना, हर एक वार्ड के बीस-बीस लोगों को रखा गया उसमें। इसके साथ साथ जितने धार्मिक संस्थान थे उनसे भी वार्ताएं की गई हैं, तो उसका इम्पैक्ट आज हम लोग देख रहे हैं।
सर, जिस प्रकार से इस खबर को नेशनल मीडिया में जगह दिया गया, क्या आपको लगता है कि उतना भी यहाँ की भय भयावह स्थिति थी, ऐसा दिखाया गया कि जो बाहर के लोग थे उनके अंदर एक भय टाइप का माहौल बन गया था? सर
देखिए, इस पे मेरा कुछ भी कहना उचित नहीं होगा, लेकिन हाँ, इतना तो निश्चित रूप से हम रख सकते हैं कि ये सब जब घटनाएँ होती हैं तो फिर उस समय जो है मीडिया का रोल बड़ा इम्पोर्टेंट हो जाता है और बहुत से अनावश्यक न्यूज़ जो यहाँ से सर्कुलेट हुए उसके कारण से यहाँ के लोगों में भी भय का माहौल बना। और आपने देखा होगा, आप तो खुद से लगातार फील्ड में थे कि कुछ सात आठ वार्डों को हटा दिया जाए तो बाकी शहर बिल्कुल शांतिपूर्ण था और वो सात आठ वार्ड जो थे उसमें भी शुरुआती दो दिन में ही समस्याएँ थे। लेकिन हाँ, हमें लगता तो निश्चित रूप से है कि कुछ कुछ घटनाओं को जो है काफ़ी ज़्यादा इलोबरेट करके दिखाया गया है, उसमें संयम रखा जाता तो ज़्यादा अच्छा होता।
सर, इस घटना को लेकर बिहार के डीजीपी आर एस भट्टी भी आए थे Sasaram में भ्रमण करने, क्या बातचीत हुई सर आपकी उनसे?
डीजीपी सर के द्वारा जहाँ जहाँ भी घटनाएँ घटित हुई थी उनको देखा गया है और काफ़ी जगहों पर, बिंदुओं पर जो है दिशा निर्देश भी दिए गए हैं। साथ ही साथ जो एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा हुआ है कार्य, उनकी उसकी सराहना भी उनके द्वारा की गई है।
सर, अंतिम सवाल के Sasaram शहर के लोगों से क्या अपील करना चाहेंगे और अभी जो उन लोगों के अंदर अभी भी भय का माहौल है उन लोगों को क्या कहना चाहेंगे सर?
देखिए, भय तो धीरे धीरे ही दूर होता है और जब ऐसे ही लोगों का आपसी यकीन फिर से उस लेवल पे जाएगा तो सारी कुछ चीज़ें सही हो जाएंगी। अभी भी कुछ जगहों पे, सात जगहों पे हम लोगों ने फोर्स मजिस्ट्रेट डिप्लॉय रखा है और लोगों से यही अपील होगा कि जैसे आप लोग के बीच अमन का जो था वातावरण था, विश्वास था, उसको हमेशा रखें और अफवाहों पे ध्यान नहीं देंगे। आ, हम लोगों ने ऐसा भी देखा है कि जब Internet शुरू होता है तो बहुत से ऑडियो वीडियो जो है बाकी शहरों के, इवन कई बार तो हैं दूसरे देशों के भी जो है वीडियो वो Sasaram के नाम पे जो है दिखाए जा सकते हैं। उस समय ध्यान देंगे। हम लोगों ने, ने लगातार वार्निंग भी दी है कि, कि ऐसा कोई भी व्हाट्सएप ग्रुप पे या कहीं भी सोशल साइट्स पे कोई मीडिया फेक इस टाइप का सर्कुलेट होता है तो ग्रुप एडमिन तैयार किया जाएगा और उनकी जो है उनकी गिरफ्तारी भी सुनिश्चित की जाएगी।
तो देखिए, अभी आप सुन रहे थे रोहतास जिलाधिकारी Dharmendra Kumar सर को। इस खबर पर लगातार हम बने हुए ऐसी खबरों के लिए बने Live Cities के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।